नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश मालवीय आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Bhopali Dinesh में। और आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि मैं आपको आज दर्शन कराने जा रहा हूं विश्व के सबसे प्राचीन और बड़े शिवलिंग के। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप सभी की जानकारी के लिए मैं बता देता हूं कि आप भारत से, देश विदेश से कहीं से भी Bhojpur मंदिर के दर्शन करने के लिए सीधे भोपाल आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ISBT एवं सभी प्रकार की यातायात सेवाएं आसानी से उपलब्ध हैं। भोपाल से मात्र ये 30 किलोमीटर की दूरी पर है। जब हम भोपाल से होशंगाबाद रोड पर निकलते हैं Bhojpur दर्शन के लिए, तो यहाँ पे ये टर्निंग पॉइंट आता है जिसमें हमको लेफ़्ट टर्न मारना है। इस टर्निंग पॉइंट पर रुककर हमने कुल्हड़ चाय का आनंद लिया और फिर चल दिए अपनी यात्रा पर। रास्ते में गर्मा गर्म भुट्टे देखकर तो मन में लालच आ गया। आइए दोस्तों, मेरे साथ दर्शन कीजिए Bhojpur मंदिर के। मंदिर से पहले बना ये पुल और उसके नीचे से बहती कल कल करती नदी बहुत ही शानदार नज़ारा बना देती है। मंदिर की तरफ बढ़ने पर आपको हार, फूल और प्रसादी की दुकानें मिल जाएंगी, जहां पे आपको अपने भोले बाबा पर चढ़ाने के लिए बहुत ही कम दाम पे प्रसादी और हार फूल मिल जाएंगे। Bhojpur का ये सुंदर मंदिर मध्य प्रदेश टूरिज़्म के अंडर है, इसलिए उसको चारों तरफ से बाउंड्री कर दिया है। मुख्य द्वार से अंदर आने पर आपको बहुत ही शानदार नज़ारा मिलेगा। ये देखिए कितना प्यारा भव्य सुंदर मंदिर, विश्व का सबसे प्राचीन और सबसे बड़ा शिवलिंग जहाँ पे स्थापित है। यह भव्य सुंदर मंदिर चार विशालकाय स्तंभ पर टिका हुआ है। इतिहासकारों के हिसाब से ये मंदिर 11वीं शताब्दी में परमार राजा राजा भोज ने बनवाया था। दोस्तों, इंटरेस्टिंग बात यह है, ऐसा माना जाता है कि ये एक ही रात में बनकर तैयार हुआ था। ऐसी कहानी प्रचलित है कि परमार राजा एक बार बहुत बीमार हो गए थे। किसी आचार्य ने उनको सलाह दी कि 9 नदी एवं 19 तालाब का पानी पीकर आप ठीक हो सकते हैं। ठीक होने के बाद राजा ने एक ही रात में ऐसा विशाल मंदिर बनवाने का प्रण लिया। ऐसा कहा जाता है कि छत बनने से पहले सुबह हो गई, जिससे छत का काम अधूरा ही रह गया।
दूसरी कहानी यह है कि पांडवों के वनवास काल में भीम ने माता कुंती के लिए ये विशाल मंदिर एक ही रात में बनवाया था, पर सुबह होने पर इसका कार्य रोक दिया गया। दोस्तों, कहानी का सच कुछ भी हो, पर हमारे लिए यह गर्व की बात है कि दुनिया का यह एक ही पत्थर से बना सबसे बड़ा शिवलिंग है, जो मध्य भारत का सोमनाथ भी कहलाता है। शिवलिंग पर चढ़ाए हुए जल के निकासी के लिए मगरमच्छ के मुख के आकार में बनी हुई ये प्राचीन पाषाण कला का भव्य सुंदर नमूना है। आप अपने परिवार एवं दोस्तों के साथ यहाँ दर्शन करने का एवं पिकनिक का आनंद उठा सकते हैं। बहुत ही सुंदर वातावरण एवं हरियाली है यहाँ। बुज़ुर्गों के लिए यहाँ विशेष व्यवस्था है। जो चलने में असहाय लोग हैं उनके लिए व्हील चेयर यहाँ मेन गेट पे ही उपलब्ध है। दोस्तों, आज के आधुनिक युग में जैसे घर एवं भवन बनवाने के लिए नक्शे का उपयोग होता है, वैसे ही इस भव्य सुंदर मंदिर को बनाने के पहले आर्किटेक्ट एवं नक्शे का उपयोग हुआ था। इसका रहस्य यहाँ पत्थरों पर बने हुए नक्शे से उजागर हुआ है। आप भी पत्थरों पर उकेरे हुए नक्शे को देख सकते। कुछ सुंदर मूर्ति तो आज भी यहाँ अधूरी है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए एवं कमेंट्स करके बताइए कि आप इस सावन सोमवार पर जा रहे हैं या नहीं। दोस्तों, आपके एक लाइक्स और कमेंट्स से मुझे वीडियो बनाने के लिए और प्रेरणा मिलेगी। मैसेज करके ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। दुनिया के सबसे बड़े शिवलिंग के दर्शन करने के बाद अब हम भोपाल वापस जा रहे हैं।
दोस्तों, ऐसी ही इंटरेस्टिंग कहानी और जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ दोस्तों, वापस लौटते समय भुट्टे का आनंद ज़रूर लीजिए। गर्मा गर्म ताज़ा भुट्टा और ऊपर से नींबू लगा हुआ, मज़ा ही आ गया। दोस्तों, मैं अब भुट्टे का आनंद लेता हूँ, नींबू लगा हुआ, और आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।